तीन महीना और एक हजार रुपये के दंड की सजा हम लोगों को दोषित पाया है, सजा की है, कन्विक्शन किया है। पॉलिटिकली मुझे खत्म करने के लिए, मुझे नेस्तो नाबूद करने के लिए जिस प्रकार से भाजपा लगी हुई है।
Jignesh Mevani को हाल ही में Gujrat से अरेस्ट करके असम ले जाया जाता है असम पुलिस के द्वारा और उनको जेल में रखा जाता है। उसके बाद कोर्ट ने फटकार लगाई असम पुलिस को कि गलत एफआईआर दर्ज करके एक विधायक को अरेस्ट करके असम लाया गया Gujrat से। अब फिर से उनके मामले में खबर आ रही है कि उनको तीन महीने की सज़ा हुई है।
ऊना के एक साल पर उत्तर Gujrat के मेहसाणा से बनासकांठा डिस्ट्रिक्ट तक दलितों की आवंटित की गई जमीनों के ऊपर जो एंटी सोशल एलिमेंट्स का गैर कानूनी कब्जा था, उसको वापस दिलवाने के लिए हम लोगों ने संगठन के तौर पे एक आजादी कूच का आयोजन किया था, लेकिन रैली की परमिशन नहीं थी। उस ग्राउंड पे मेहसाणा की कोर्ट ने मेरे साथ दूसरे दस साथियों को तीन महीना और एक हजार रुपये के दंड की सजा हम लोगों को दोषित पाया है, सजा की है, कन्विक्शन किया है। लेकिन मैं न्यायतंत्र का सम्मान करता हूं, लेकिन ये जरूर कहना चाहूंगा कि जिस प्रकार से आसाम में मेरे खिलाफ हुई गिरफ्तारी, फर्जी मुकदमे और इस केस में भी और सारे केस में जिस प्रकार से Gujrat का पुलिस प्रशासन और भाजपा सरकार मानो मैं कोई बहुत बड़ा गैंगस्टर हूँ, टेररिस्ट हूँ, इस प्रकार से मेरे पीछे जो पड़ गई है, पॉलिटिकली मुझे खत्म करने के लिए, मुझे नेस्तो नाबूद करने के लिए जिस प्रकार से भाजपा लगी हुई है, वो पूरे Gujrat और देश की जनता देख रही है। यहाँ बड़े-बड़े स्कैम्स होते हैं, पेपर लीक होते हैं, ड्रग्स माफिया है, रियल एस्टेट के माफिया है, माइनिंग माफिया है, खून और बलात्कार के आरोपी के खिलाफ भाजपा की सरकार कुछ नहीं करती, लेकिन रैली का परमिशन न लेने पर Jignesh Mevani को किस प्रकार से सजा करवाई जाए, ये जो सरकार की मंशा इसमें से बाहर आती है वो पूरा Gujrat और पूरा देश समझ रहा है। लेकिन हम लोग भी तय किए हैं कि हर जोर जुल्म की टक्कर पे संघर्ष हमारा नारा है। भाजपा की सरकार को जो करना है कर लो, हम लोग कल भी लड़ते थे, आज भी लड़ रहे, परसों भी लड़ेंगे।
बात करेंगे इसी मुद्दे पे, Manish Paswan हैं, Jignesh Mevani के करीबी हैं, उनके संगठन से जुड़े हुए हैं। Jignesh Mevani को तीन महीने की सज़ा हुई है, किस मामले में हुई?
देखिए, इससे तो ये लगता है कि दलितों के लिए, वंचितों के लिए काम करना, उसको अधिकार दिलवाना गुनाह है इस देश के अंदर। जैसे आपको बता दें कि जो वो सज़ा हुई है, जो कोर्ट ने बताया है कि उनको तीन महीने की सज़ा और एक हज़ार रुपये का जुर्माना हुआ है, तो उस घटना को आप देखेंगे तो ऊना की जो कांड होती है, जहाँ पे चार दलितों को नंगा करके मारा जाता है मनुवादियों द्वारा, तो उसको लेके Jignesh Mevani जी वहाँ पे आंदोलन करते हैं और बड़े व्यापक तौर पे आंदोलन होता है, पूरे देश में इस चीज़ की चर्चा होती है। तो उस आंदोलन का एक साल होने के बाद एक यात्रा निकालते हैं Jignesh Mevani जी, वो मेहसाणा डिस्ट्रिक्ट से निकालते हैं और वहाँ से आज़ादी कूच उस यात्रा का नाम है। उसमें बहुत सारे देश के भी बहुत सारे सोशल Activist और बुद्धिजीवी लोग उसमें शामिल हुए थे। तो उस यात्रा का ये कहा गया है कि उस यात्रा का परमिशन नहीं दिया गया था और उस यात्रा के बारे में हम अगर कहें तो उस यात्रा को निकालने के बाद वो उस यात्रा के द्वारा पूरे Gujrat में भ्रमण किया गया Jignesh Mevani जी द्वारा, और पूरे Gujrat के अंदर 1500 भूमि 1500 एकड़ ज़मीन भूमिहीन लैंडलेस लोगों को दिलवाया गया है। मतलब उस यात्रा की उपलब्धि है और उसी यात्रा के कारण ये कहा जा रहा है कि उसकी परमिशन नहीं हुई थी। तो आप समझिए कि अभी चुनाव होने वाला है नवंबर में, अभी ही बीजेपी के लोगों को और कहीं ना कहीं ये कहा जाए कि न्यायतंत्र चाहे जो भी है, न्यायतंत्र की हम लोग सम्मान करते हैं, लेकिन बीजेपी के लोग चाहते हैं कि उसे भी अपने अंडर में कर ले। तो वो हर तरीके से Jignesh Mevani जी को टॉर्चर किया जा रहा है कि कैसे भी इसको चुनाव के
अभी इस साल चुनाव है और Gujrat में वहाँ से चुनाव जीते हैं Jignesh Mevani, जो Narendra Modi का जिला है, बनासकांठा नाम है ना,
हाँ देखिए बनासकांठा जिला है, बगल में वड वाडनगर है, वडनगर नहीं वडनगर डिस्ट्रिक्ट ही है, वहाँ से मोदी जी आते हैं और उसके जस्ट बगल में ही जहाँ पे Jignesh Mevani जी बनासकांठा जिला से एमएलए बने हैं, और वो दो तीन जिला में Jignesh Mevani जी का इतना पकड़ हो गया है कि मोदी जी की बेइज्जती हो जाएगी इस चुनाव के अंदर।
विधानसभा।
Jignesh Mevani जी का कम से कम 20-25 सीटों पे बड़े व्यापक तौर पे उनका प्रभाव दिखेगा। इसलिए बीजेपी और आरएसएस संघ के लोग पूरा व्याकुल हो गए हैं कि कैसे भी इस
तो जिला जो है Jignesh Mevani जिस विधानसभा क्षेत्र से जीते हैं वो मोदी जी के गृह जिला में आता है ना?
गृह जिला के बगल का जिला है जी, तो वडनगर, हाँ बनासकांठा और वडनगर दोनों सटा हुआ है जी।
अच्छा, गृह जिला है बनासकांठा, वडनगर, हाँ, अच्छा वडनगर जिला हो गया।
हाँ तो वडनगर से मोदी जी आते हैं और बनासकांठा के Vadgaon विधानसभा क्षेत्र से Jignesh Mevani जी विधायक चुने गए हैं जी, एकदम बगल में है।
अच्छा अच्छा, एकदम बगल उगल का मामला। तो कि इसमें जेल हो जाएगी जिग्नेश को या फिर बेल हो जाएगी?
और नहीं देखिए कानूनी प्रक्रिया है, उसमें बेल मिल सकता है, ऐसा कानूनी जो न्याय तंत्र है उसमें विश्वास है और उम्मीद है कि बेल मिल जाएगी और ये एक हज़ार का जो जुर्माना दिया गया उसे करके और उनको बेल मिल जाएगा। लेकिन बीजेपी के लोग चाह रहे हैं कि उनको जेल में डाला जाए कि इस चुनाव के अंदर जो जिग्नेश, आप देखिए कि जैसे असम के अंदर उनको पकड़ा गया था, उसके बाद वो उनकी वापसी हुई Gujrat में, तो अहमदाबाद एयरपोर्ट पे बड़ी भव्य स्वागत हुआ, पूरे मतलब वहाँ पे कार्यक्रम था बगल में स्थल बाबा साहब के मतलब पूरा अहमदाबाद में तहलका मच गया था।
बहुत भव्य
तो ये चीज़ बीजेपी को, हाँ बहुत बड़ा
बड़ा प्रभाव है। यानी कि जितना बीजेपी के द्वारा दलितों को उत्पीड़ित करने की साजिश की जा रही है, प्रताड़ित किया जा रहा है, उतना दलित लोग जो हैं अपने नेता से एकदम करीब होते जा रहे हैं, उतना प्रभाव बढ़ता जा रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखिए उसी Gujrat के अंदर अब देखिएगा जिग्नेश जी का प्रेस कॉन्फ्रेंस, तो उन्होंने कहा है कि उस Gujrat के अंदर लगातार वहाँ के यूथ वहाँ के रोड पे आंदोलन करते हैं, बाईस बाईस पेपर लीक हो जा रही है, लगातार जो एग्जाम हो रहा है उसका पेपर लीक हो जा रहा है सारे, हाँ हाँ लगातार।
हम्म, हम्म। ये लड़ाई के लिए वो तो लाइव किए थे। हाँ,
उसके बाद आप देखिए कि अहमदाबाद के वहाँ पे पोर्ट पे एक लाख पचहत्तर हज़ार करोड़ का ड्रग्स पकड़ा गया, वो भी ड्रग्स अडानी का, अडानी के लोगों का ये ड्रग्स पकड़ा गया।
हाँ, उस पर कार्रवाई नहीं हुई, एक ट्वीट के लिए कार्रवाई हो जाती।
तो आप समझिए कि एक ट्वीट के लिए कार्रवाई हो जाती है और वो ड्रग्स कहाँ पे इस्तेमाल किया जा रहा है, ये बहुत ही मतलब बहुत ही दुखद बात है कि हमारे देश के लोगों को के खून में ड्रग्स डाला जा रहा है कि वो बोल ना सके, सब नशा में अपना मतलब उस ड्रग्स का इतना प्रभाव होता है कि लोग ये कहते हैं कि तीन चार बार अगर कोई ले ले तो समझिए कि वो एडिक्ट हो जाता है, वो कुछ भी कर सकता है उसके बाद।
इसके बारे में
तो हमारे देश के लोगों को अडानी और ये अडानी का और जो भी बिजनेसमैन है उनका मोदी जी को पूरा सपोर्ट है, मोदी जी का उनका उनको सपोर्ट है। दोनों लोग सब लोग मिल के बिजनेसमैन और आरएसएस बीजेपी के लोग चाहते हैं कि इस देश के अंदर इस देश के लोगों को अधिकार नहीं मिले, दलित वंचित तबके के लोगों को अधिकार नहीं मिले, सारा चीज़ को बर्बाद करते जा रहा है, सारा संस्थाओं को बेचे बेचे जा रहे हैं। तो इन सारे चीज़ों पे Jignesh Mevani जैसे लोग बोलते हैं, मुखर होकर आवाज़ उठाते हैं और मोदी जी के नाक के नीचे से आवाज़ उठाते हैं उसी Gujrat से। तो इसीलिए ये खलता ये मेहसाना की कोर्ट ने दिया, मेहसाना में ही वहाँ पे एफआईआर हुआ था क्योंकि वहीं से परमिशन लेना था।
कौन से कोर्ट ने यह फैसला दिया?
वो आज़ादी कूच जो हुई थी वो मेहसाना डिस्ट्रिक्ट से ही हुआ था।
तो Jignesh Mevani को मेहसाना कोर्ट से तीन महीने की सज़ा और एक हज़ार रुपये का जुर्माना लगाया गया। देखते हैं इसमें उनको तुरंत जेल होती है या बेल मिलती है, फिर वो हाई कोर्ट जाते हैं, ये देखने वाली बात होगी। Manish Paswan जी ने जो कुछ कहा उसको लेके आप क्या सोचते हैं, प्रतिक्रिया अपनी कमेंट बॉक्स में जरूर दें। फेसबुक पे वीडियो देख रहे हैं, पेज को लाइक फॉलो नहीं किया तो कर लीजिए। यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं, सब्सक्राइबर हमारे नहीं हैं तो घंटी बजा कीजिए। जय भीम, जय भारत।